तो नमस्ते देविया और देवताओं स्वागत है आपका ये कवर सांधार वीडियो में दोस्तो आज के वीडियो में बात करने माला हूँ YouTube vs. Blogging किसमें कितना potential है किसमें कितना पैसा है अगर आप YouTuber है या फिर YouTube शुरू करना चाहते है या फिर YouTube में या फिर ब्लॉगिंग में तो इस सारे काफी तवाम सवाल आ रहे थे मुझे क्योंकि लास्ट वीडियो मैंने डाले ती कि हिंदी ब्लॉगिंग में कितना पैसा है मुझे जहां तक लगता है कि अगर आप लोग ब्लॉगिंग के बारे में वीडियो और भी देखते रहोगे तो मैं इतना डीटेल में नहीं जाओंगा बट YouTube वर्सेस व्लॉगिंग आपको क्लियर कर दूँगा कि क्या फंड है क्योंकि देखो जो लोग YouTube में उनको लगता है कि ब्लॉगिंग में काफी सारा पैसा है और जो लोग ब्लॉगिंग में हो तो अल्रेडी पैसा कमाई रहे हैं लेकिन उनको लगता है कि YouTube में और भी पैसा कमा सकते हैं हो और कितना कमा सकते हैं मतलब curiosity हैं मन में कितना कमा सकते हैं तो सबसे पहले एक example मैं आपको देता हूं example कैसा है देख़ को अगर offline भी कोई business करते हैं या फिर अगरny inna करते तो सबसे पहले सबसे प्रोडक्ट को कोई खरीता है तो आपको फाइदा होता है लेकिन अगर जिस आपको कोई business से समझ लो business के तरीके से समझते हैं क्योंकि traditional एक आपी लोग को समझ में आता है आप सिर्फ पैसे देखके आप सोच रहे हो कि vlogging करो या पैसे देखके सिर्फ सोच रहे हो कि youtube करो तो इस चीज को समझना जरूरी है बिजनेस जब करते हैं तो उसमें क्या होता है कि हमारे पास जो product होता है आम product को बेचते हैं अगर हमारा product घटिया है तो सामने वाला बंदा उसके बारे में जायर सी बात है कि वो खुश नहीं होगा उसका feedback गलत देगा और वो आपीस आप से कोई product नहीं लेगा मतलब आपकी shop से कोई product नहीं लेगा आपकी company से कोई product नहीं लेगा अगर उसका पहली बार में experience खराब हुआ तो सेम इसी तरीके से मतलब कहने का मतलब है कि quality product होना जरूरी है तभी वो customer आपके चीजों को और भी लोगों को बताएगा साथ में उसका feedback भी अच्छा होगा मेरे कहने का मतलब simple सा यह है उसी तरीके से अगर बात करें YouTube को या फिर blogging को तो आपको एक business की तरह इसको treat करना पड़ेगा आप यह समझो कि यह आपका business है तभी आप इससे पैसे कमा पाओगे और इसको आगे grow कर पाओगे अब कई लोग क्या होता है कि सोचते हैं कि YouTube एक ऐसा खजाना है इसको cheat करके मतलब कुछ भी वीडियो डालके कुछ भी करके पैसा कमा लेते हैं बात का देखा जाएगा लेकि अगर आप सोचो अगर आप किसी चीश से आज पैसे कमा रहे हो कल नहीं कमाओगे उस चीश से तो क्या करोगे तो आपको sustain करना है long term तक sustain करना है उसके लिए आपको honestly काम करना पड़ेगा एक business की तरह treat करना पड़ेगा तो कहने का मतलब आपका product क्या है जो आपकी quality product क्या रहेगी content आप content कितना अच्छा बना रहे हो वो depend करता है कि आप long term तक जाओगे आप पैसे कमा पाओगे कि नहीं कमा पाओगे तो content पर आप मेहनत करना पड़ेगा आपका content इतना अच्छा हो कि जब भी कोई बंदा उस वीडियो को देखने आए अभी मैं फिलाल YouTube की बात कर रहा हूँ जब भी कोई बंदा उस वीडियो को देखने आए तो उसको चीज मिल पाया जिस चीज के लिए ओ आया था ठीक किसी थरीके से अगर आप ब्लॉगिंग कर रहे हो वेबसाइट बनाया हो तो वेबसाइट पर कुछ अगर आप आप आटिकल पब्लिश कर रहे हो या फिर कुछ ऐसी चीजे जो लोग Google पर सर्च करके आपके वेबसाइट पर आ रहे हैं वेबसाइट पर रहे हो तो आपको क्या करना पड़ेगा आटिकल बनिया लिखना पड़ेगा आटिकल की क्वालिटी जो होनी चाहिए अच्छे होनी चाहिए या फिर जो भी आप सलूशन दे रहे हो ऐसा नहों कि लोग सर्च कर रहे हैं कुछ और और आपने तो टाइटल डाल लिया है कैसे भी करके रैंक करवा लिया है लेकिन अंदर ओचीच नहीं मिल रही है तो धिरे धिरे गूगल भी आपके वेबसाइट को पेनलाइज कर देगा और बाद में रैंक नहीं हो पाएगी तो कहीं न कहीं आप थोड़े टाइम के लिए पैसे कमाओगे फिर को एक satisfaction मिल सके आपके content से तब जाके आप पैसे कमाओगे चलो मुझे लगता है कि जो यह basic था आप समझ गया रहोगे कि मैं क्या बोलना चाहता हूँ अब YouTube में देखो YouTube वीडियो बनाने के लिए आपके बास एक बढ़िया camera होना चाहिए I think 50-60 रूपय तक invest करना पड़ेग एक बढ़िया laptop होना चाहिए जो laptop ऐसा नहीं कि आप 25-30 रूप ले लिए काम चल जाएगा नहीं चलो editing थोड़ा बुद कर लोगे खिच-पिच-खिच-पिच करके लेकिन मजा नहीं आएगा आप थोड़े time में बहुत ही frustrated हो जाओ गयार कि बहुत ही खराब laptop है ऐसा में काम नहीं कर पा रहो तो उसके लिए आपको एक बढ़िया laptop की जरुद पड़ेगी 60-70,000 रुपे की फिर एक आपके बास mic होना चाहिए जैसे मैंने mic लगाया हुआ है एक mic होना चाहिए light होना चाहिए ताकि आप अच्छे से quality video shoot कर पाओ तो ये सब चीज़े आपको खर्च करन laptop ले लेते हैं तो उससे काम जिल दाएगा आपका और एक phone आपके बास mobile phone तो होगा smartphone जिससे photos खीचना है गभी click करना हुआ तो आप कर सकते हैं तो जो blogging है इसमें जो products जो अलग सी यूज़ जो equipments यूज़ हो रहे हैं वो थोड़े मतलब कम खर्चे में हो जाएंगे लेकिन आप लोगों के लिए एक छोड़ा सा gift है तो जो सबसे पहला gift है वो है Bluetooth speaker यह है जिवनिक्स company का इसको मैंने सुना है कुछ से तीन से चार दिन मैंने इसको सुना है बहुत ही मज़े से सुना क्योंकि यार मेरे बास अभी कोई वूफर नहीं था तो मुझे गाने सुनने का मन हो रहा था तो मैंने इसी में सुना है और इसका जो audio है ना काफी मतलब शांदार है काफी शांदार मतलब जिस budget range का यह है मतलब around 1400 का है और 1400 में जो quality दे रहा है ना काफी घजब का है यह जिवनिक्स company का है और एक और product है मेरे बास यह है जिवनिक्स का ही power bank power bank यह 10,000 image की है और यह भी around 800 रुपे की है 800 रुपे का ही है इसकी website पर आप देख सकते है official website जो screen पर दिख रहा है उस पर आपको दिखने मिल सकता है और साथ में एक और product है आप लोग को देने के लिए वो भी जिवनिक्स का headphone है और यह Bluetooth headphone है wireless headphone है जो around एक बार charge करने पर काफी 7-8 गंटे आर काफी बेतर है यह भी 1300 के आसपास का है काफी बेतर है मतलब अगर आप 3000-4000 के headphones यूज करोगे उसकी quality यह दे रहा है और यह भी दो से 3000 रुपे में जो आते है speakers उनके बराबर है तो काफी अच्छा लगा मुझे product तो देको यह तीन लोगों को मिलेगा अपर कैसे मिलेगा आ कैसे participate करते हैं तो वीडियो के end तक बने रहें इस product को लेने के लिए आये continue करते हैं चलो तो अब बात करते हैं कि YouTube व्लॉगिंग में revenue की बात करते हैं कि revenue किसमें कितना है और यह भी देखेंगे कि किसमें काम कितना करना पड़ता है वो इसके बात देखेंगे तो पहले बात करते हैं revenue की देखो Youtube में क्या है यूटुम में जो आगर revenue की बात करें सिर्फ मैं revenue की बात कर रहा हूं जो Google Ad acquaintance देता है और in में भी मैं सिर्फ Google Adsense की बात करूंगा तो Google Adsense की बात करते हैं तो देखो यूटुब में क्या होता है अगर आपका कोई YouTube चैनल है अगर चैनल एंटर्टेन्मेंट है तो उसमें आपको अराउंड 100 के अगर व्यूज आते हैं तो 10 to 20 डॉलर मिलते है पर 100 के व्यूज बोले तो एक लाग व्यूज पर आपको 10 से 20 डॉलर मिलते हैं अगर आप टेकनलोजी से रेलेटेड आपका वीडियो बनाते हो तो वहाँ पर थोड़ा सा ज्यादा मिलता है 5200 डॉलर के बीच में रहता है और कभी-कभी यह थोड़ा ज्यादा भी हो सकता है और जैसे आप मैं जिस तरह के वीडियो बनाता हूं इस पे भी अरॉंड 100 के व्यूज पे 100 डॉलर के अरॉंड तो अलग-अलग टॉपिक पे जो अलग- सकते हो तो क्या पताइक आपका इंट्रेस कॉमेडी में ओता थोड़ा पैसा कं मिल सकता है लेकिन ए वी है की कॉमेडी वीडियो थोड़ा वायरल ज्यादा होती है तो ज्यादा चल सक्ती है अब बात करते हैं बलागिंग में कितना रेविन्यू आता है值 डूने की बात करते और मैं खुद Hindi vlog में own करता हूँ तो मुझे पता है कि कितना मिलता है इसलिए मैं बता पा रहा हूँ और चाहिए रहेगा तो मैं प्रूफ भी दिखा सकता हूँ कि कितना मिलता है वो चीज़े मैं आपको दिखा सकता हूँ अब बात करते किस पर कितना मेहनत लगता है देखो मेहनत दोनों जगह पे लगता है और बात इंटरेस्ट की होती है अगर आपको बोला जा कि यहाँ पर गड़ा कोदो आपको इंटरेस्ट नहीं है गड़ा कोदने में लेकिन आपको बोला जागे पैसे मिलेंगे तो आप मजदूर वाला काम कर रहे हो मतलब मजदूर ना चाहते हो भी एक काम कर रहे है लेकिन ब्लॉगिंग क्या है एक पैसिनेट लोग करते हैं दिन रात घसना पड़ता है रात के 4-4 बज़े तक आपको चगना पड़ता है ब्लॉग को सेट अप करने के लिए रिसाज करने के लिए किस पर आर्टिकल्स बनाएं शुरू में जो आप मेहनत कर लेते हो बाद में थोड़ा आपका मेहनत कम हो जाता है क्योंकि backlinks बनाना वो दुनिया वर के काम रहते हैं तो थोड़ा सा जब वो मेहनत कर लेते हो आप तो बात में क्या होता है आप सिर्फ एक घंडे दो घंडे अगर काम करते हैं एक बार जब आपका ब्लॉक सिट अप हो जाता है एक मतलब एक बोला जाता है अगला वीडियो क्या बनाए तो चलो ब्लॉक पे भी होता है ऐसा लेकिन अगर आप एक हपते तक भी कोई आर्टिकल पब्लिश नहीं करते हो तो ऐसा नहीं कि आपके जो यूजर से डेड हो जाएंगे ऐसा भी नहीं है लेकिन इस पे क्या है सब्सक्राइबर आपके डेड हो जाएंगे और ऐसा नहीं कि जब भी आप एक मेने के बाद वीडियो लेके आओगे तो वापिस उतनी पब्लिक देखेगी यह भी नहीं है लेकिन आपके अटिकल रंक कर रही है तो 90 में जब आईगी जब देट को कोई गूगल में सवर्च करेंगा और जो आपको आपके और आपके औरिणक है प्ललिक आपको थोड़ेंट र॥ना पड़ेगा जाद मेहनत का काम नहीं ही होता है लेकिन यूटुब में आपको जितना मेनत आज कर रहे हो कल उसका दसभूना आपको करना है उसी तरीके से आपकी responsibility बढ़ती जाती है आपको उस तरीके से content बनाना पड़ता है जैसे जैसे आपका channel बढ़ा होता जाता है इस दोनों डिफरेंट चीज़े हैं लेकिन अगर आप आप दोनों को साथ में करना चाते हो तो आप एक बाद आप एक कोई setup हो जाए तो दूसरा आप start कर सकते हो ए नहीं कि आप दोनों में हाट डाल दिये और फिर कहीं मतलब ना घर के ना घाट के मतलब कोई successful नहीं हो पा रहा है तो ऐसा वाला सीन ना बन जा है लेकिन अगर द गंटे आदे गंटे काम करके अगर आपको ओची सेम अमाउंट आपको मिल रहा है जो आप YouTube से कमा रहे हो तो क्या चाहिए तो देखो अगर पैसे भी देखने जा रहे हो ना तो दोनों में बहुत पैसा है unlimited पैसा है पैसे को लेके आप टेंशन में मत रहो पहले आपना आप किसी को अच्छा लगता है तो शेयर करता है फिर यूचफुल लगता है तो अपने फ्रेंड को रही कमेंट करता है तो ठीक है उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को आज का ये जो भी है मैंने बता है YouTube व्सेस ब्लोगिंग आप लोग को समझ में आ गया रहेगा और आते हैं आप giveaway पर, giveaway कैसे करना है देखो giveaway में participate करने के लिए आपको क्या करना है कि इस वीडियो के नीचे तीन कमेंट करने है और like करना इस वीडियो को share करना है ये तीन step हो गया उसके बाद आपको Instagram पर follow करना है Instagram पर इसलिए follow करना है कि वहाँ पर मैं result को announce करूंगा Instagram पर 37 के वीडि कर लो दोनों पर मैं active रहता हूं ठीक है और मैं वहाँ पर live भी आता हूं हर Sunday या भी Saturday मतलब week में एक बार live मैं जरूर आता हूं और एक और चीज जिनको products लेने हैं जो चाहते हैं खरीदना देखो honestly मैं बता रहा हूं मैंने speaker को use किया काफी सही speaker है तो जिनको लेना हो ले सकत है 10% का discount है coupon यूज कर सकते है इस screen पर दिख रहा होगा coupon तो इस coupon को यूज करने पर आपको 10% का flat discount है तो आप इसको चाहें तो purchase भी कर सकते हैं क्योंकि यह speakers जो भी अगे वह कर रहा हूं सिफ तीन लोगों को मिलने वाना है बाकि जिसको नहीं मिले हो purchase कर सकता है तो फिलाल क वीडियो में तब तक के लिए क्या मचाते रहो